Hello friends, welcome to a new video once again. Friends, आज की विज़ो में आप लोगों को बताऊँगा कि आप लोग अपना वीडियो कैसे एडिट कर सकते हैं. मतलब कि अपला गेम का हो ओगया वीडियो, ऐसे भी किसी भी काम का वीडियो आप लोग कैसे एडिट कर सकते हैं. तो मैं वीडियो में आप लोगो को बताऊंगा कि आप लोगए कैसे सस्क्राइब का लोगो लगा सकते है यूटूब के वीडियो में बतांगा तो उससे पहल अगर आप एल निए और पीजिए को भी डबार रखें ताकि जब भी मैं games related या मतलब कि आप लोगो की जानकारी का related जो भी वीडियो बनाओ आप लोगो सबसे पहले देखने के लिए मिले तो आप लोगो क्या करना है पहले kindmaster open कर लेना है तो आप लोग कोई भी app यूज़ कर सकते हैं तो मैं kindmaster यूज़ करता हूँ जिसमें मतलब की बढ़िया quality का video edit होता है और बहुत अच्छा मतलब की easy होता है जिसको use करना तो description में kindmaster का link भी दे दूँगा आप लोग उधर से ज करने के लिए जो यह plus का button है plus के button को touch करना है और इसके बाद आप लोगों को मतलब जो watch of status वाला video तो उसके लिए आप लोग 9.16 issue source कर सकते हैं उसके बाद आप लोग जैसे होगे YouTube के लिए video डालना है तो इसके लिए आप लोगो 16.9 16-9 यह वाला source करना है तो इसके बाद अपना specific वीडियो शोस कर लेना है जैसे कि hugging乾 में इससे जाता हूं यह वाला video source कर लेता हूं तो 51 seconds का वीडियो है तो dodra डेख लीजा में यह video को play करता हूं तो इजब यह video play हो रहा है तो इस video को कैसे आप लोग को Cut कर ने तो इसका आगे का हिस्षा एधर से हाइब करने वाल अगर मेरे को कातना है तो यह आगे वाला दबा TRIM LEFT TO PLAYHEAD इसको दबाना है तो यह देख लिजे आगे का हिस्षा कात चुका है तो मेरे को डाइडेक इधर से आप लोगो डेखने के लिए मिलेगा तो समझ लीजे मेरे को बीच में subscribe का इंट्रोड डालना है तो इस वीडियो को मतलब कि बीच में ये cut का option डालके जो split at playhead इसको touch करना है जो team number वाला option है इसको touch करना है तो इधर बीच में मेरे को क्या करना है कि आप लोग ये video को play होता देख लीजे पहले तो यह जो video play हो रहा है तो यह देख लिए easily जो पहले जैसा था ऐसे play हो गया तो बीच में जो आप लोग प्लास का बटन दिखाए देगा व्यावाला option है उपर अप्षिन पेट अप्सें और आप लोग ऐसे जाए और इडर से में यह सब्सक्राइब वाला वीडियो डाल देता हूं बीच में तो आप लोग को इस तरह का दिखने के लिए मिलेगा तो यह देख लिए तो बीच में मेरे को जो सब्सक्राइब का लोगो है subscribe का लोगो आप लोगो को वीडियो में देखने के लिए मिलेगा तो फिर से जो पहले जैसा था ऐसे वीडियो हो जाएगा मतलब कि बाद में जो जी start हो जाएगा उसके बाद आप लोगो को वीडियो में जो ये अगर वीडियो आप लोगो को नहीं चाहिए आप लोग उसके मतलब की जैसा ही अलग वीडियो डालना चाहते तो ये वीडियो को टच कीजिए और टच करने को बाट ये डिलिट वाला अप्शन पर टच कर ड़ेए वीडियो अज जाएगा अधिया कि जाना है तो ये अप लोग को साथिकनों के पराश दोना ये लिए तो मेर इसको टच कर लेता हूं तो आप लोग देख लिए ये इसने के लिए मिलता है तो ये जो हडा type का जो है इसको हम केसे हटाएंगे तो इसके अप लोग क्या करना है जो वीडियो इसको टुच करना है और इधर पर आप लोगो को इधर पर एक डो टीन चार चार नमबर वाला जो Chroma की वाला option को टुच करना है और इसको आप अब बढ़ा कर सकते हैं इसको बढ़ा करके इधर ला सकते हैं तो यह देख लीजे इसके बाद ऐसा हो गया आपका वीडियो आछ वीजे 120 जो सस्क्काइब वाला जो यह इन्ट आप लोग कहों ऐसे देखने के तो उसके बात हो यह किसी भी वीडियो कौकर देख लिए इसा जो यह फुट्बल को साथ जो यह यह खेल जारे क्या रिक्ट है, इसके बाद इस वीडियो को मैं slow करने के लिए speed में touch करूँगा इसके बाद इस वीडियो को मैं slow करने हूँगा जितना slow आप लोग कर सकते हैं इधर मतलगा कि बहुत slow भी कर सकते हैं और 20 का slow भी कर सकते हैं जितना आपको उछाई है उतना लिमिट में आप लोग रख लिजे तो मैं 0.5 पर रखता हूं तो इसके बSen आप लोगों को वीडियो इस तरह का स्लोक डेहने के लिए मिलेगा कि तो ये देख लिजे कैसे slow हो जाता है वीडियो को अप ये विडियो अगया है तो फ्रेंस आप लोगों ने अभी तक जो वीडियो को है वीडियो को स्लो करना सिख लिया है तो अभी आप लोगों को बताऊंगा कि वीडियो को फास्ट कैसे करते हैं तो यह वीडियो आप लोग देख लीजिए तो यह वीडियो मेंने स्लो करके आप लोगों को दिखाया थ तो आगे का हिस्सा में इधर से कट कर देता हूं तो करने के बाद आप लोगों को इस तरह का दिखने के लिए मिलेगा आप लोगों क्या करना है कि वीडियो को जो है इसको इस्पीट करने के लिए इधर इस्पीट के बटन के टच करके इसको बढ़ा देना है तो इसको बढ़ाने के बाद यह जो वीडियो है आप लोगों का वीडियो इस्पीड हो जाएगा तो गेम में मतलब की जैसे की हो गया गेम प्ले में आप लोगों को देखने के लिए मिलता है जो है चौट का जो क्लिप होता है उसको बीच में speed करके और फिर slow करके speed किया जाता है तो उसको कैसे किया जाता है तो इसके मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ इधर पर ही तो ये speed वाला clip हो गया तो मैं speed वाला clip को normal पर लेके जाता हूँ जो पहले जासा था उधर पर ले जाने के बाद मैं इसका एक duplicate copy बना लूँगा तो इसके पीछे कोई आप लोग को और वीडियो देखने के लिए नहीं मिले है तो मैं इस वीडियो को टच करूँगा उपर जो left side में आप लोग देख लिजे उपर जो left side corner में है इसमें जाके आप लोग को duplicate में टच करना है तो इधर आप लोग को 2 copy बनता देखने के लिए मिलेगा जो पहला एक copy था जो उसका एक दूसरा copy बन गया है तो इस वीडियो का ही यह दूसरा एक copy बन चुका है तो इस वीडियो को में इधर से थोड़ा बढ़ गया है तो इधर से cut कर देता हूँ तो इधर से cut करने के बाद आप लोग को क्या देखने के लिए मिलेगा कि यह वीडियो जो है नॉर्मेल स्पीट पर है नॉर्मेल स्पीट है इसको मैं slow motion कर देता हूँ जो गेम में आप लोग को देखने के लिए मिलते हैं उस ताइप का बना देता हूँ तो यह देख लिए आप लोग का वीडियो ऐसा हो गया यह slow motion वाला वीडियो हो गया और इसी clip को मैं फिर से इधर से fast कर देता हूँ जो duplicate वाला clip है इसको मैं थोड़ा fast कर देता हूँ तो इस तरह से ही मतलब कि आपका वीडियो ऐडित होता है तो आप लोग ऐसा कर सकते हैं पहला वाला जो clip था उस clip को आप थोड़ा speed कर दे ज्यादा speed और उसके बाद जो clip है उस clip को जो slow motion करके डीजिये तो यह speed हो गया उसके बाद फिर से यह slow वाला वीडियो हो गया तो इस तरह से आप लोग वीडियो एडित होता है जो slow and fast वाला वीडियो उसके बाद अगर आप लोग बीच में कुछ ऐसा डालना चाहते है कि समझ लेजे यह step का guestors हो गया तो यह non effect वाला है आप लोग effect ऐसा खरीच सकते है जो prime version होतो तो इस type के आप लोग को effect देखने के लिए मिलेगा यह जो हो गया वीडियो तो इस वीडियो के बीच में आप लोग को इस type का होके एसा वीडियो देखने के लिए मिलेगा और इसके बाद क्या करना है वीडियो को आप लोग को इधर से एक्सपोर्ट कर लेना है तो यह आप लोग इधर से quality सिलेक कर सकते है फुल एजडी, HD, HD, 480p ऐसा वहला आप लोग का जो है मतलब की सिलेक कर सकते है आप लोग को जितना हाइड क्वालिटी रखेंगे उतना वीडियो अच्छा होगा तो एक्सपोर्ट होने के बाद आप लोग को वीडियो अपना गेलेर में देखने के लिए मिल जाएगा बाद लोग के लिए कर साथ